नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Tyagpathi khandkavya की कथा वस्तु पर बात करने वाले हैं। और दोस्तों जिस प्रकार से आज ये वीडियो बनने वाला है, मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं कि आप लोग सिर्फ ये वीडियो एक बार देख करके पूरा खंड काव्य याद कर सकते हैं और कभी नहीं भूलोगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों ये जो खंड काव्य है, ये खंड काव्य रामेश्वर शुक्ल अंचल जी द्वारा रचित है। तो दोस्तों इस खंड काव्य में तीन सर्ग हैं। तो और दोस्तों इस खंड काव्य में थानेश्वर के राजकुमार Harshvardhan जी के त्याग और तप की गाथा लिखी गई है। तो दोस्तों जो पहला सर्ग है, तो पहले सर्ग में दोस्तों थानेश्वर के जो राजकुमार Harshvardhan थे वो वन में आखेट के लिए जाते हैं। तो दोस्तों वहीं आखेट के दौरान उन्हें पता चलता है कि उनके पिताजी जो हैं उनका नाम था प्रभाकर वर्धन, वो जो है बुखार से पीड़ित हो जाते हैं और वो तुरंत इस चीज़ की जानकारी पा करके शिकार से वापस आ जाते हैं और वे अपने पिताजी का रोग रोग का उपचार करवाते हैं, परंतु उन्हें सफलता नहीं मिलती है। तब Harshvardhan के बड़े भाई जो थे राजवर्धन, वो उत्तरापथ पर हूणों से युद्ध करने में लगे हुए थे। तब Harshvardhan ने दूत के साथ अपने बड़े भाई को पिता की अस्वस्थता का समाचार पहुंचाया। तो दोस्तों इधर Harshvardhan की माता अपने पति की बिगड़ती हुई दशा को देख करके आत्मदाह, स्वयं को जिंदा आग में जलाने का निश्चय किया। तब Harshvardhan ने उन्हें बहुत समझाया, लेकिन वो अपने बात पर अडिग रहीं। वो Harshvardhan की बात मानने को तैयार नहीं हुई। और दोस्तों पिता की मृत्यु के पहले ही जो है उनकी माता ने आत्मदाह कर लिया और कुछ समय के बाद राजा प्रभाकर वर्धन की भी मृत्यु हो जाती है, अर्थात इनके पिता की भी मृत्यु हो जाती है। पिता का अंतिम संस्कार करके Harshvardhan शोकाकुल मन से जो है राजमहल में लौट आते हैं। उन्हें इस बात की बड़ी चिंता होती है कि जब उनके बड़े भाई और उनकी बहन राजश्री को जब पिता की पिता और माता की मृत्यु का समाचार मिलेगा तो उनकी क्या दशा होगी। इसी दुख से वो बहुत ज़्यादा व्याकुल हैं। तो दोस्तों यहाँ से समाप्त होता है प्रथम सर्ग। और जो द्वितीय सर्ग है, और दोस्तों द्वितीय सर्ग इसमें जो है क्या होता है कि जो राजवर्धन थे जो हूणों से युद्ध कर रहे थे, तो हूणों को परास्त करके अपनी सेना के साथ वो अपने नगर को सकुशल आते हैं, सुरक्षित आते हैं।
और शोक से बिहल अपने छोटे भाई Harshvardhan को जब वो देखते हैं तो बिलख बिलख करके रोने लगते हैं और माता पिता की मृत्यु मृत्यु से शोकाकुल हो करके राजवर्धन जो थे वो वैराग्य लेने का निश्चय कर लेते हैं। किंतु तभी उन्हें यह समाचार मिलता है कि मालव राज ने उनकी छोटी बहन को बंदी बना लिया है और उनके जो बहनोई थे, अर्थात राजश्री के जो पति थे, उनको जो है उन्होंने मार डाला है और राजश्री को जो है वो लोग कारागार में डाल देते हैं और राजवर्धन वैराग को भूल करके मालव राज का विनाश करने के लिए चल देते हैं, इतना ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं। तब राजवर्धन गौड़ नरेश को पराजित कर देते हैं, लेकिन गौड़ नरेश छल पूर्वक उनकी रास्ते में ही हत्या करवा देता है। जब Harshvardhan को यह समाचार मिलता है तो विशाल सेना को लेकर के जो है मालव राज से युद्ध करने के लिए चल देते हैं। लेकिन रास्ते में Harshvardhan को समाचार मिलता है कि उनकी छोटी बहन जो राजश्री है वो बंधन मुक्त होकर के, अर्थात वो छूट जाती है बंधन से, और वो जा कर के विंध्याचल विंध्याचल की ओर जा कर के वन में चली जाती है। तो दोस्तों, जब यह समाचार Harshvardhan को मिलता है तो अपनी बहन को खोज करने के लिए वन की ओर चल देते हैं। और वन में उनके एक मित्र थे दिवाकर, तो वो Harshvardhan उन्हीं के आश्रम में जो है जाते हैं और उनको वहीं से एक भिक्षुक से एक समाचार मिलता है कि राजश्री जो है वो आत्मदाह करने वाली है, स्वयं को जिंदा जलाने वाली है। तो वे जो है तुरंत पहुंच करके राजश्री को आत्मदाह करने से बचा लेते हैं और जो उनके मित्र दिवाकर थे और राजश्री को जो है Harshvardhan लेकर के अपनी राजधानी कन्नौज वापस चले आते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से जो है द्वितीय सर्ग का समापन हो जाता है। और दोस्तों, जो तृतीय सर्ग है बहुत ही मार्मिक सर्ग है, आप लोग इस सर्ग को पूरा ध्यान से देखिए। दोस्तों, तीसरे सर्ग में जो है, जो Harshvardhan हैं वो अपनी बहन का, अर्थात उनके जो पति थे गृहवर्मन, उनका जो राज्य उनके शत्रुओं ने छीन लिया था, वह जो है Harshvardhan उन्हें पुनः दिलाने की जो है प्रतिज्ञा करते हैं। और इस प्रतिज्ञा के फलस्वरूप वो विशाल सेना को साथ लेकर के कन्नौज पर आक्रमण कर देते हैं। और वहाँ पर दोस्तों जो अनीत पूर्वक अधिकार करने वाला जो माल मालव कुलपुत्र था वो अपना राज्य छोड़ करके भाग जाता है मारे डर के। और जो राजवर्धन की हत्यारा था गौड़पति शशांक, वह भी जो है अपना गौड़ प्रदेश छोड़ करके भाग जाता है। और सभी लोग Harshvardhan और सभी लोग जो है वो Harshvardhan को कन्नौज का राजा बनने की प्रार्थना करते हैं, लेकिन जो Harshvardhan थे वो अपनी बहन का राज्य लेने से मना कर देते हैं। वो अपनी बहन से सिंहासन पर बैठने को कहते हैं, लेकिन बहन भी उनकी जो है सिंहासन पर बैठने से मना कर देती है। तब वे अपनी बहन के राज्य में जो है एक संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं और नाम उनकी बहन का ही रहता है शासन में, लेकिन वो संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं। और इसके बाद छः वर्षों तक दोस्तों, छः वर्षों तक Harshvardhan ने दिग्विजय अभियान चलाया और इस अभियान के अंतर्गत उसने कश्मीर, पंचनद, सारस्वत, मिथिला, उत्कल, गौड़, नेपाल, वल्लभी, सोरठ आदि सभी राज्यों को जीत करके यवन और हूण और अन्य जो विदेशी शत्रु थे उनका नाश करके देश को अखंड और शक्तिशाली बनाया और सुसंगठित राज्य बनाया। और अपनी बहन के स्नेह से उसने भी अपनी राजधानी कन्नौज को ही बनाया और अनेक वर्षों तक धर्मपूर्वक शासन करते हैं और, और उसने राज्य की जनता को सुखी करने का भरसक प्रयास किया और उसके राज्य में प्रजा जो है वो सुखी रहती है तथा धर्म, संस्कृति और कला का भी पर्याप्त उन्नति होती है। तो दोस्तों यहाँ से जो है तीसरे सर्ग का समापन होता है। तो दोस्तों ये जो खंड काव्य है Tyagpathi, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो है लगभग प्रत्येक वर्ष पूछा जाता है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए इसी तरह की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।